नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं Saachi Baat और आज हम आपसे बात करेंगे गणेश चतुर्थी के महत्व, भगवान गणेश की पौराणिक कथा और गणेश विसर्जन के पीछे की गहरी सोच के बारे में। गणेश चतुर्थी भगवान गणेश के जन्मदिन के रूप में मनाई जाती है। पुराणों के अनुसार गणेश जी का जन्म माता पार्वती ने भगवान शिव के बिना अपने शरीर की माटी से किया था। जब भगवान शिव ने गणेश जी को देखा और उन्हें अपने मार्ग में बाधा समझा तो उन्होंने उसका सिर काट दिया। लेकिन बाद में उन्हें पता लगा कि गणेश उनकी ही संतान है, तो उन्होंने उन्हें हाथी का सिर देकर पुनर्जीवित किया और आशीर्वाद दिया कि वे सभी देवताओं में प्रथम पूज्य होंगे। भगवान गणेश की एक और रोचक कथा महाभारत से जुड़ी हुई है। महर्षि वेदव्यास ने महाभारत को लिखने के लिए गणेश जी का चयन किया। गणेश जी ने शर्त रखी कि वे तभी लिखेंगे जब वेदव्यास जी बिना रुके पूरी कथा सुनाएंगे। इस पर वेदव्यास जी ने भी यह शर्त रख दी कि गणेश जी को हर वाक्य का अर्थ समझने के बाद ही लिखना होगा। एक समय ऐसा आया जब गणेश जी का लेखनी टूट गई, लेकिन उन्होंने अपने दांत से महाभारत लिखना जारी रखा, जिससे उन्हें एक दंत भी कहा जाता है। अब आइए बात करते हैं विसर्जन की। गणेश जी की मूर्ति को हम विसर्जित क्यों करते हैं? विसर्जन की पौराणिक कथा के अनुसार जब भगवान गणेश धरती पर अवतरित होते हैं तो वह हमें आशीर्वाद देकर हमारी परेशानियों को हर लेते हैं, लेकिन उनका यह अवतार स्थायी नहीं होता है। यह हमें सिखाता है कि जीवन में सब कुछ अस्थायी है। बप्पा की धरती पर आगमन का मतलब है समस्याओं का अंत, और उनका लौटना हमें ये याद दिलाता है कि जीवन में बदलाव और चक्र निरंतर चलता रहता है। जब हम गणेश जी की मूर्ति का विसर्जन करते हैं तो यह प्रकृति की ओर हमारी श्रद्धा को दर्शाता है। पानी में विसर्जन इस बात का प्रतीक है कि हर चीज पृथ्वी से आती है और वही वापस चली जाती है। गणेश जी के साथ हमारे रिश्ते की यह यात्रा अगले वर्ष फिर से नए आरंभ के साथ प्रेरित होती है। तो दोस्तों, इस गणेश चतुर्थी पर हम भगवान गणेश से यही प्रार्थना करें कि वह हमारे जीवन से विघ्नों को दूर करे और हमें शांति, समृद्धि और समझ का आशीर्वाद दे और विसर्जन के समय उन्हें फिर से अगले वर्ष आने का निमंत्रण जरूर दे। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल Saachi Baat को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। GanpatiBappaMorya।